बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आज मैं आपसे फोर्थ क्लास की बुक का निसाब या फोर्थ क्लास की बुक्स शेयर करने लगी हूँ। ये हुकूमत पाकिस्तान ने न्यू बुक्स मुतारिफ़ करवाई हैं जो कि ONE NATION ONE CURRICULUM में इंट्रोड्यूस करवाई गई हैं। तो यानी कि एक निसाब एक कौम, ये सारे पंजाब में अब से सारे स्कूल्स में यही बुक्स चलेंगी। तो अब हम सिंगल बुक्स का इंट्रो देखते हैं और उसमें देखते हैं क्या क्या चीज़ें हैं। ये आपकी Urdu की बुक है जो कि एक कौम एक निसाब की बुक हम देखते हैं। इसका हम कंटेंट देखते हैं। ये बुक बहुत कलरफुल है और बहुत मज़े से सारी इन्होंने लिखाई की हुई है। इसमें सारे सबक हैं और सबक के अंदर हमें क्या क्या चीज़ें सीखने के मिलेंगी वो भी सारे कंटेंट दिए हुए हैं। इसमें आपको बहुत इजीली बच्चे समझ आएंगे और टीचर्स के लिए भी पढ़ाने के लिए बहुत कुछ है इसमें। इसमें हम्द है, नात है, इसी तरह बाकी सबक हैं, नज़में हैं। टोटल इसमें तकरीबन 23 असबाक हैं और 23 असबाक में आपको बहुत अच्छे से Urdu पढ़नी आ जाएगी और बाकी सारा कुछ भी आ जाएगा। जैसे कि ये हमद है, इसके बारे में सारा कुछ बताया हुआ है। फिर ये हमद है और फिर अल्फाज मायनी और इसकी मश्क भी दी हुई है ताकि पता चले कि हमने इस सबक में किस तरह से पढ़ा है। इसी तरह ये सेकंड सबक नात है। नात में भी बहुत खूबसूरत अच्छी नात दी गई है और इसी तरह अल्फाज मायनी और ये इसकी मश्क है। मश्क भी आप किताब पे भी सॉल्व कर सकते हैं। इसी तरह बहुत कलरफुल सी विद पिक्चर्स दी गई है। Urdu की बुक्स में मोस्टली पिक्चर्स नहीं होती, लेकिन इसमें इन्होंने तस्वीरों के साथ Urdu की बुक दी गई है। ये गुलदस्ता बहुत ज़बरदस्त किस्म की इन्होंने बुक इंट्रोड्यूस करवाई है हुकूमत पाकिस्तान ने। इसी तरह हम देखेंगे इसको। इसके बाद ये maths की बुक है। maths की बुक हम देखते हैं। इसके अंदर 13 चैप्टर्स हैं, जैसे कि whole number, addition, subtraction, factorization, time, geometry and etcetera. बहुत मज़े की एक एक तरीके से बताई हुई हैं चीज़ें, पहले एक्सप्लेन की हुई हैं और फिर एक्सरसाइज दी हुई है सॉल्व करने के लिए। तो और इसमें भी देखें पिक्चर्स भी हैं, एक्सरसाइज भी हैं, आप बुक्स पे भी सॉल्व करेंगे और आपको ये बहुत मज़ा आने वाला है करके। बच्चा बोर भी नहीं होगा और इंटरेस्टिंगली वो पढ़ेगा भी इंटरेस्ट लेके और फिर उसको सॉल्व करने में भी उसको मज़ा आएगा। ज्योमेट्री तक दी हुई है इसमें, तो let's see. हाँ जी, अगली बुक हमारे पास है science की, जनरल science। जनरल science में आपको Process of life, human health है, वही एनिमल्स के बारे में, हेल्थ के बारे में और अर्थ के बारे में, सोलर सिस्टम के बारे में, डेली लाइफ के बारे में और with examples, with detail everything दी हुई है। बच्चे को बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा पढ़ के। और पिक्चर से, जैसे आपको पता है science में पिक्चर से बच्चा ज़्यादा अंडरस्टैंड करता है, तो इसी तरह वो ज़्यादा अंडरस्टैंड करेगा। और फिर चैप्टर के आखिर में एक्सरसाइज भी दी हुई है, जिससे हमें पता चलेगा कि बच्चे को कितना आया और कितना नहीं। टीचर्स भी बहुत अच्छी होंगी समझाने के लिए, उनके लिए भी बहुत ज़्यादा यूज़फुल बुक है और आगे से बच्चे भी पढ़ने में इंटरेस्ट ज़रूर लेंगे, होप सो इंशाल्लाह। ये हमारे पास 4 क्लास की english की बुक है। इसके हम कंटेंट देखते हैं। इसमें देखिए बहुत डिटेल वाइज बताया हुआ है कि इसका थीम क्या है, सब थीम क्या है, इसके oral communication, reading, language focus, grammar, writing, सब कुछ बहुत डिटेल में बताया हुआ है। इसके हर 3 चैप्टर्स के बाद एक रिव्यू आता है, लाइक टेस्ट। इन 3 चैप्टरों का टेस्ट रिव्यू में लिया जाएगा। इसके टोटल 13 चैप्टर्स हैं। Great graphics of Islam, calligraphics of Islam, इसी तरह ये पढ़ के इसमें ये ओरल कम्युनिकेशन है, सारा कुछ लर्निंग स्पीक है, ये एक्सरसाइज आ गई है। और हर 3 chapters after 3 chapters the journey of chocolates, interesting with pictures दी हुई हैं, तो बहुत मज़ा आएगा पढ़ के। बहुत कलरफुल सी, बहुत खूबसूरत सी बुक्स हैं इस दफ़ा डिज़ाइन की गई हैं। ये रिव्यू आ गया है जो 3 चैप्टर्स बाद में आपको बता रही थी। इस 3 चैप्टरों का टेस्ट जो है ना वो इसमें लिया गया है। इसी तरह आगे भी सारी बुक में बहुत मज़े की विद पिक्चर्स डिटेल दी गई हुई है। अच्छा जी, अब हम 4 की ISLAMYAT की बुक के बारे में पढ़ते हैं। ISLAMYAT की बुक में सबसे पहले हमें थोड़ा बहुत पोर्शन नाजरे का दिया गया है और उसके बाद फिर चैप्टर्स दिए गए हैं। नाजरे में कुरान मजीद के नाजरा दिया गया है, हिफ्ज़, तर्जुमा उन चीज़ों का, और then उसके असबाक हैं। इसमें टोटल 7 असबाक बाब दिए हुए हैं, जैसे कि ये छोटी छोटी सूरतें दी गई हैं, सूरह माऊन, सूरह काफरून, सूरह लहाब, ये याद करना, कुरान मजीद में जो कलमात पढ़े जाते हैं थोड़े बहुत वो याद करना, अहदीस थोड़ी सी दी गई हैं, दुआएं हैं, एंड then chapter start होता है। चैप्टर स्टार्ट में भी आपको डिटेल बताई हुई है कि हम इसके बारे में क्या क्या पढ़ेंगे, चैप्टर्स पढ़ के, और फिर एंड में इसकी मश्क दी गई हुई है, इसको सॉल्व करेंगे। कि बहुत अच्छी इंटरेस्टिंग बुक है विद पिक्चर्स, बहुत खूबसूरत, बहुत ही खूबसूरत तरीके से यह हुकूमत पाकिस्तान ने इस दफ़ा नई बुक्स तैयार करवाई हैं। जैसे शब अबी तालिब तो एक पहाड़ का सीन भी दिखाया हुआ है ताकि बच्चों को पता चले कि अच्छा ये शब अबी तालिब है।
इसी तरह एक्सरसाइज हैं, इसी तरह सारी बुक इसी तरह बहुत खूबसूरती से डिज़ाइन की गई है और अंदर भी अहादीस और अल्लाह ताला का इरशाद इसी तरह सारा दिया गया है। हाँ जी, अब हमारे पास आखिरी बुक आती है नाजरा की। ये हुकूमत पाकिस्तान ने एक नाजरा की बुक दी है जिसमें आसान तजवीद कुरान मजीद पढ़ने का तरीका हमें बताया जाएगा। ये बहुत अच्छा एक इंतज़ाम किया है और कुरान मजीद में कलरफुल हो जाए तो और ज़्यादा बच्चे को पढ़ने में मज़ा आता है। पहले कुछ दुआएं हैं, कुछ सूरतें हैं, कुछ आयात हैं, जिस तरह से सूरह यूसुफ़ है, सूरह अल-हजर है, सूरह बनी इसराइल है, सूरह काफ की कुछ आयात है, सूरह मरियम, सूरह हज, सूरह माऊन, ये सारी थोड़ी थोड़ी आयात हैं। उनको किस तरह से पढ़ना है, कहाँ ठहरना है, कहाँ ज़ेर ज़बर किस तरह से लगानी है, इसके बारे में सारा हमें डिटेल में बताया गया है। और उन आयात को बुलंद आवाज़ में पढ़िए और साथ साथ बच्चों को भी बुलंद आवाज़ में पढ़ाइए। इस तरह से सारे नुक्ते दिए गए हैं कि कहाँ सुपारे को किस तरह से और किस तलफ़्फ़ुज़ से पढ़ना है हमने। ये बच्चे को भी पढ़ के मज़ा आएगा इंशाल्लाह और उसकी नॉलेज में भी इजाफ़ा होगा और टीचर्स को भी पढ़ाने में मज़ा आएगा। हाँ जी, ये थी फोर्थ क्लास की ISLAMYAT का बुक का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन। होप सो अब नया साल स्टार्ट होने वाला है और ये मार्केट में भी अवेलेबल हो गई होंगी, तो इंशाल्लाह ये बुक्स पढ़ने में भी बच्चों को भी मज़ा आएगा और टीचर्स को पढ़ाने में भी मज़ा आएगा। And best of luck for your new session. Okay, अल्लाह हाफ़िज़।